हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे study YouTube channel Eklavya classes में। आज की इस वीडियो में हम वर्तमान में कौन क्या है विभिन्न विभागों के मंत्री एवं प्रशासनिक अधिकारियों के बारे में चर्चा करेंगे और यह हमारा वीडियो अप्रैल मंथ तक का अपडेटेड डेटा होगा, ठीक है। और पूरे यूट्यूब पर इस तरीके का अपडेटेड डेटा अभी तक अवेलेबल नहीं है, ठीक है। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस जरूर कर लीजिएगा, जिससे भी आगे आने वाली जो भी वीडियोज़ हैं आप सभी को सबसे पहले सटीक समय पर पहुंच जाएं। चलिए हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले शुरुआत करते हैं वर्तमान राष्ट्रपति के बारे में, ठीक है। हाँ, इनके बारे में आपको पहले से पता होगा, लेकिन इनका क्रम आपको जरूर याद रखना है, प्रश्न यहाँ से जरूर बनते हैं, ठीक है। वर्तमान राष्ट्रपति की बात करें तो रामनाथ कोविंद जी हैं और यह चौदहवें नंबर के राष्ट्रपति हैं। इसके बाद है उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू, ठीक है। उपराष्ट्रपति कौन है? एम वेंकैया नायडू हैं, जो कि तेरहवें नंबर के उपराष्ट्रपति हैं और उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सभापति होता है, ठीक है। इसके बाद अगला है प्रधानमंत्री के बारे में, जो कि वर्तमान में नरेंद्र मोदी हैं, जो कि चौदहवें नंबर के देश के प्रधानमंत्री हैं। इसके बाद अगला है, अब विभिन्न मंत्रालयों के बारे में चर्चा करेंगे। सबसे पहले वित्त मंत्रालय, उसके बाद गृह मंत्रालय, ठीक है। तो वर्तमान में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण हैं। इसके बाद वित्तीय राज्य मंत्री, ठीक है, जो कि अनुराग ठाकुर हैं और इससे पहले अनुराग ठाकुर का नाम आपने सुना होगा बीसीसीआई के अध्यक्ष के रूप में, ठीक है। तो वित्त मंत्री कौन है? निर्मला सीतारमण। वित्तीय राज्य मंत्री कौन है? अनुराग ठाकुर। इसके बाद है वर्तमान में वित्त सचिव। सबसे ज्यादा जो प्रश्न पूछे जाते हैं या फिर जो गलत होने के जहाँ चांसेस होते हैं वो सचिव से होते हैं। वित्त सचिव कौन है, गृह सचिव कौन है, निजी सचिव कौन है, इस तरीके से यहाँ से प्रश्न पूछे जाना बिल्कुल आवश्यक है, ठीक है। तो वित्त सचिव कौन है वर्तमान में? अजय भूषण पांडे हैं। इसके बाद है गृह मंत्रालय, गृह मंत्री हैं हमारे अमित शाह जी। इसके बाद है गृह राज्य मंत्री जो कि नित्यानंद राय और जी किशन रेड्डी जी हैं, ठीक है। अभी तक हमने यहाँ देखा वित्त मंत्री के बारे में निर्मला सीतारमण, ठीक है, और वित्त राज्य मंत्री अनुराग ठाकुर। इसी प्रकार हमने गृह मंत्री देखा अमित शाह और गृह राज्य मंत्री देखा नित्यानंद राय और जी किशन रेड्डी। इसके बाद अगला है गृह सचिव, ठीक है। हमें दो याद जरूर रखना है, वित्त सचिव कौन है? अजय भूषण पांडे, और गृह सचिव कौन है? अजय कुमार भल्ला। दोनों अजय से स्टार्ट होते हैं, वित्त सचिव और गृह सचिव। इसके बाद अगला है रक्षा मंत्री, ठीक है, डिफेंस मिनिस्टर जो कि हमारे राजनाथ सिंह जी हैं। इसके बाद अगला है रक्षा राज्य मंत्री, श्रीपद यसो नायक। ठीक है, यह जरूर पूछा जा सकता है, अभी हाल ही में नियुक्ति हुई थी, इनके पेपर में डिटेल्स आई हुई थी। रक्षा राज्य मंत्री कौन है? श्रीपद यसो नायक जी हैं। इसके बाद अगला है रक्षा सचिव डॉक्टर अजय कुमार। तो हमने यहाँ देखा तीन सचिव पड़े हैं और तीनों नाम अजय से स्टार्ट होते हैं। वित्त सचिव अजय भूषण पांडे, ठीक है, गृह सचिव अजय कुमार भल्ला और रक्षा सचिव डॉक्टर अजय कुमार। ठीक है, इसके बाद अगला है स्वास्थ्य मंत्री जो कि डॉक्टर हर्षवर्धन हैं। इसके बाद विदेश मंत्री एस जयशंकर, सुब्रमण्यम जयशंकर हैं और शिक्षा मंत्री हैं रमेश पोखरियाल निशंक। इसके बाद अगला है रेल मंत्री, ठीक है, अगला है रेल मंत्री जो कि हैं पीयूष गोयल। और इसके पहले हमने एक वीडियो अपलोड की थी ब्रांड एंबेसडर-2021, जिसमें हमने देखा था कि स्वस्थ रेल मिशन या स्वच्छ रेल मिशन के ब्रांड एंबेसडर कौन है, तो डॉक्टर बिंदेश्वर पाठक थे, वह भी रेल से संबंधित है, इसलिए हमें याद रखना है। ठीक है, तो रेल मंत्री कौन है? पीयूष गोयल हैं। इसके बाद अगला है जल शक्ति मंत्री जो कि, उम, जल विभाग, जो हम कहते हैं जल विभाग के मंत्री कहलाते हैं गजेंद्र सिंह शेखावत, और काफ़ी पूछे जाने वाले प्रश्नों में शामिल है क्योंकि जो देश के जल पुरुष हैं डॉ राजेंद्र कुमार जी, उनके बारे में भी कई प्रश्न कई एग्जाम्स में पूछे गए हैं। तो जल शक्ति मंत्री कौन है? गजेंद्र सिंह शेखावत हैं। महिला एवं बाल विकास और कपड़ा मंत्री, ठीक है, इनके बारे में आप जानते होंगे हमेशा से यही रही हैं स्मृति ईरानी। महिला एवं बाल विकास और कपड़ा मंत्री स्मृति ईरानी हैं। जनजातीय मामलों के मंत्री कौन है? अर्जुन मुंडा हैं। ठीक है, सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री कौन है? नितिन गडकरी हैं। नितिन गडकरी सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री हैं। इसके बाद अगला है पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्री, पेट्रोलियम एवं नेचुरल गैस मिनिस्टर, तो कौन है? धर्मेंद्र प्रधान है। इसके बाद अगला है युवा मामलों के मंत्री और खेल मंत्री, ठीक है, युवा मामलों के मंत्री और खेल मंत्री कौन है? किरण रिजिजू हैं। इसके बाद अगला है कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री, ठीक है, मध्य प्रदेश से हैं और कौन है? नरेंद्र सिंह तोमर है। कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री कौन है? नरेंद्र सिंह तोमर। इसके बाद अगला है पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री। पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री कौन है? प्रकाश जावड़ेकर हैं। और पर्यटन मंत्री की बात करें तो हमारे प्रहलाद सिंह पटेल हैं, दमोह लोकसभा से चुनकर आए हुए हैं। ठीक है, अब हम यहाँ पर देखते हैं सशस्त्र सेनाओं के प्रमुख के बारे में कि वर्तमान में किस सेना के प्रमुख कौन हैं। तो पहले सीडीएस की बात करें, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, जो कि हैं बिपिन रावत।
ठीक है, पहले सीडीएस तीनों सेनाओं के प्रमुख हम बोल सकते हैं बिपिन रावत हैं। थल सेना प्रमुख कौन है वर्तमान में? तो मनोज मुकुंद नरवाणे हैं। ठीक है, थल सेना प्रमुख। वायु सेना प्रमुख कौन है? आर के एस भदौरिया। वायु सेना प्रमुख कौन है? आर के एस भदौरिया है। और नौसेना प्रमुख हैं एडमिरल करमबीर सिंह। ठीक है, एडमिरल करमबीर सिंह है। और हम बात करते हैं यदि अर्धसैनिक बल, अर्धसैनिक बलों के प्रमुख के बारे में, तो सीआरपीएफ के महानिदेशक कौन है? कुलदीप सिंह हैं। सीआरपीएफ जो कि अर्धसैनिक बलों में आते हैं, ठीक है, उसके प्रमुख कौन है? कुलदीप सिंह है। सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स, इसके बाद है सीआईएसएफ, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के प्रमुख कौन है? महानिदेशक कौन है? सुबोध कुमार जायसवाल, सुबोध कुमार जायसवाल। इसके बाद यदि पूछा जाए ITBP, Indo Tibet border police, ITBP के प्रमुख कौन है? एस एस देसवाल हैं। ठीक है, और पूछा जाए बीएसएफ, बीएसएफ के प्रमुख कौन है? राकेश अस्थाना है। हॉकी इंडिया के अध्यक्ष जो कि ज्ञानेंद्र निंगोमबाम बने हैं। इसके बाद एसएसबी, और हमने अभी अर्धसैनिक बलों के प्रमुख देखे थे, ठीक है, जिसमें अगला है एसएसबी के महानिदेशक जो कि कुमार राजेश चंद्रा बने हैं। ठीक है, आपको हॉकी इंडिया के अध्यक्ष जरूर याद रखना है ज्ञानेंद्र निंगोमबाम। इसके बाद है भारत के अगले मुख्य न्यायाधीश, वर्तमान में जो मुख्य न्यायाधीश हैं वह सैंतालीसवें नंबर के हैं एस ए बोबड़े। और अगले मुख्य न्यायाधीश जो कि अड़तालीसवें नंबर के कौन बनने वाले हैं? एन वी रमणा। ठीक है, आपको याद रखना है अड़तालीसवें नंबर के सीजीआई कौन है? एन वी रमणा बनने वाले हैं। ठीक है, इसके बाद अगला है भारत के लोकपाल। वर्तमान में भारत के लोकपाल कौन है? पिनाकी चंद्र घोष, पीसी घोष। ठीक है, जो कि भारत के पहले लोकपाल हैं। इसके बाद अगला है मुख्य चुनाव आयुक्त। ठीक है, इसके बारे में आपको याद रखना है। मुख्य चुनाव आयुक्त वर्तमान में यदि पूछा जाए तो कौन है? सुशील चंद्रा। इनके पहले कौन थे? तो सुनील अरोड़ा थे। ठीक है, मुख्य चुनाव आयुक्त सुशील चंद्रा हैं जो कि चौबीसवें नंबर के हैं। इसके बाद अगला है मुख्य सूचना आयुक्त जो कि कौन है? यशवर्धन कुमार सिन्हा है। मुख्य सूचना आयुक्त कौन है? यशवर्धन कुमार सिन्हा ग्यारहवें नंबर के हैं। इसके बाद यहां से जरूर प्रश्न पूछे जाते हैं, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया या फिर भारत का महान्यायवादी कौन है? के के वेणुगोपाल हैं जो कि पंद्रहवें नंबर के हैं। इसके बाद अगला है सॉलिसिटर जनरल, भारत के सॉलिसिटर जनरल कौन है? तुषार मेहता हैं। इन दोनों को आपको याद रखना है, महान्यायवादी के के वेणुगोपाल और सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता। इसके बाद अगला है कैग, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, जिसे हम शॉर्ट में बोलते हैं कैग। और वर्तमान में कौन है? गिरीश चंद्र मुर्मू हैं जो कि चौदहवें नंबर के कैग हैं, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक हैं। इसके बाद अगला है महालेखा नियंत्रक, जिसे सीजीए बोला जाता है। ठीक है, महालेखा नियंत्रक कौन है? सोमा राय वर्मन है।
ठीक है, सोमा रॉय बर्मन जो कि चौबीसवें नंबर की सीजीए हैं। ठीक है, इसके बाद अगला है केंद्रीय सतर्कता आयुक्त। ठीक है, केंद्रीय सतर्कता आयुक्त जो कि संजय कोठारी हैं। इसके बाद अगली नियुक्ति है इसरो। इसरो के चेयरमैन के सिवान हैं। इसरो का मुख्यालय, ठीक है, इसरो का मुख्यालय बेंगलुरु में है और इनका हाल ही में जो कार्यकाल है एक साल के लिए बढ़ा दिया गया है। ठीक है, तो इसरो के चेयरमैन कौन है? के सिवान है। अगला है DRDO, defence research and development organisation, इसके चेयरमैन कौन है? जी सतीश रेड्डी हैं। डीआरडीओ का मुख्यालय नई दिल्ली में है। स्थापना की बात की जाए तो उन्नीस सौ अंठावन में डीआरडीओ की स्थापना हुई थी। इसके बाद अगला है BARC, Bhabha atomic research centre. ठीक है, बार्क के डायरेक्टर कौन है? अजीत कुमार मोहंती हैं। बार्क का मुख्यालय कहां पर है? ट्रॉम्बे महाराष्ट्र में है। ठीक है, तो भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के डायरेक्टर कौन है? अजीत कुमार मोहंती। इसके बाद अगला है राज्यसभा, जो कि उच्च सदन कहलाता है, उसके सभापति कौन है? तो एम वेंकैया नायडू हैं। इसके बाद उपसभापति कौन है वर्तमान में? तो हरिवंश नारायण सिंह हैं राज्यसभा के उपसभापति। अगला है सदन के नेता, जो कि थावर चंद्र गहलोत हैं। ठीक है, राज्यसभा में सदन के नेता कौन है? थावर चंद्र गहलोत। और विपक्ष के नेता कौन है? मल्लिकार्जुन खड़गे। ठीक है, तो यहाँ राज्यसभा से इतने सारे प्रश्न बन सकते हैं, तो इनको हमें याद रखना है। सभापति, उपसभापति, सदन का नेता, ठीक है, विपक्ष का नेता मल्लिकार्जुन खड़गे। इसके बाद अगला है लोकसभा। ठीक है, लोकसभा जिसे हम क्या कहते हैं? निम्न सदन कहते हैं, लोअर। ठीक है, निम्न सदन। तो लोकसभा अध्यक्ष कौन है वर्तमान में? ओम बिरला है। ठीक है, वर्तमान लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला है। इसके बाद सदन के नेता जो कि नरेंद्र मोदी जी हैं। ठीक है, और विपक्ष के नेता के बारे में आपको याद रखना है, पूछा जा सकता है अधीर रंजन चौधरी। ठीक है, वर्तमान में विपक्ष के नेता कौन है? अधीर रंजन चौधरी है। इसके बाद RBI, reserve bank of India, वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास, जो कि 25वें नंबर के गवर्नर हैं। और हाल ही में, ठीक है, हाल ही में तीन नए डिप्टी गवर्नर बनाए गए थे। वैसे वर्तमान में चार होते हैं आरबीआई के डिप्टी गवर्नर। ठीक है, कानूनगो ने इस्तीफा दे दिया या उनका कार्यकाल पूरा हो गया है, तो वर्तमान में आरबीआई के तीन डिप्टी गवर्नर हैं, माइकल पात्रा, एम राजेश्वर राव और एम के जैन, मुकेश कुमार जैन। ठीक है, तो तीन डिप्टी गवर्नर हैं जो हमें याद रखना है, माइकल पात्रा, राजेश्वर राव और एम के जैन। अगला है SBI, state bank of India. ठीक है, एसबीआई के चेयरमैन कौन है? डी के खारा, दिनेश कुमार खारा हैं। इसके बाद है सेबी। ठीक है, सेबी के चेयरमैन कौन है? अजय त्यागी हैं। इनका कार्यकाल भी बढ़ा दिया गया है, सेबी के चेयरमैन अजय त्यागी। इसके बाद अगला है लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन एलआईसी। ठीक है, भारतीय जीवन बीमा निगम के वर्तमान चेयरमैन कौन है? एम आर कुमार हैं। एलआईसी के चेयरमैन कौन है? एम आर कुमार हैं। उसके बाद है यूआईडीएआई, ठीक है, आधार कार्ड बनाने वाली संस्था यूआईडीएआई, के वर्तमान सीईओ कौन है? सौरभ गर्ग हैं। UIDAI के वर्तमान सीईओ कौन है? सौरभ गर्ग हैं। इसके बाद सिडबी, सिडबी के चेयरमैन कौन है? शिवा एस रमन है। ठीक है, सिडबी के चेयरमैन कौन है? शिवा एस रमन है। इसके बाद अगला है FSSAI, food safety and standard authority of India, food safety and standard authority of India F double S A I के चेयरमैन कौन है? रीता टेवटिया हैं। पूरा नाम भी पूछा जा सकता है, food safety and standard authority of India कौन है? रीता टेवटिया हैं। इसके बाद है नाबार्ड, इसका कई बार पूरा नाम पूछा गया है, national bank for agriculture and rural development. ठीक है, तो नाबार्ड का, नाबार्ड के वर्तमान में चेयरमैन कौन है? डॉक्टर गोविंदा राजुलू चिंताला। ठीक है, आपको याद रखना है नाबार्ड के वर्तमान चेयरमैन डॉक्टर गोविंदा राजुलू चिंताला हैं। इसके बाद TRAI, telecom regulatory authority of India. ठीक है, तो ट्राई के चेयरमैन पूछे जा सकते हैं। ट्राई के चेयरमैन वर्तमान में पीडी वघेला हैं। ठीक है, ट्राई के वर्तमान चेयरमैन कौन है? पीडी वघेला हैं। उसके बाद है CBI, central bureau of investigation, CBI के वर्तमान निदेशक कौन है? प्रवीण सिन्हा है, जो कि अंतरिम है। ठीक है, कार्यवाहक है प्रवीण सिन्हा, सीबीआई के निदेशक प्रवीण सिन्हा हैं। आईबी, ठीक है, इंटेलिजेंस ब्यूरो, खुफिया एजेंसी है भारत की, और इसके वर्तमान प्रमुख कौन है? अरविंद कुमार हैं। आईबी के वर्तमान प्रमुख कौन है? अरविंद कुमार हैं। और वर्तमान में भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है? अजीत डोभाल हैं। इसके बाद UPSC, union public service commission, UPSC के वर्तमान एवं नए चेयरमैन हम जिन्हें बोलते हैं प्रवीण कुमार जोशी हैं, प्रदीप सॉरी प्रदीप कुमार जोशी हैं यूपीएससी के वर्तमान चेयरमैन। और रॉ, भारत की खुफिया agency research and research and analysis wing, raw के वर्तमान प्रमुख कौन है? सामंत गोयल हैं। रॉ के वर्तमान प्रमुख हैं सामंत गोयल। और रेलवे बोर्ड के वर्तमान अध्यक्ष, ठीक है, रेलवे बोर्ड के वर्तमान अध्यक्ष या हम सीईओ बोल सकते हैं सुनीत शर्मा हैं। अभी हाल ही में नियुक्ति हुई थी इनकी। रेलवे बोर्ड के वर्तमान अध्यक्ष हैं सुनीत शर्मा। और रेलवे पुलिस बल, जिसका नया नाम हो गया है रेलवे सुरक्षा बल सेवा, भारतीय रेलवे सुरक्षा बल सेवा। पहले सेवा शब्द यहाँ पर नहीं जुड़ा था, केवल इसका पूरा नाम पहले हुआ करता था रेलवे सुरक्षा बल आरपीएफ। अब इसका पूरा नाम हो गया है भारतीय रेलवे सुरक्षा बल सेवा, जिसके वर्तमान अध्यक्ष कौन है? अरुण कुमार। ठीक है, वर्तमान अध्यक्ष या चेयरमैन कौन है? अरुण कुमार हैं।
S A I L steel authority of India limited, SAIL के वर्तमान अध्यक्ष हैं सोमा मंडल, ठीक है। यह एशिया की सबसे बड़ी स्टील प्रोड्यूसिंग कंपनी है, ठीक है। सेल के वर्तमान अध्यक्ष हैं सोमा मंडल। और एक और यहां पर रह गया है एनसीसी, एनसीसी के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तरुण कुमार एच, ठीक है। इस प्रकार से जो भी अप्रैल मंथ तक का अपडेटेड डेटा था, जो भी नियुक्तियां थी, हमने इस वीडियो में कवर की हैं। यदि वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से शेयर कीजिए, जितने भी आपके पास ग्रुप्स हैं, ठीक है, और लगातार कंटिन्यू तैयारी करते रहें। जैसे ही समय ठीक होगा तो एग्जाम्स पुनः चालू हो जाएंगे। तो जुड़े रहें EKLAVYA CLASSES के साथ।